हेलो फ्रेंड्स, अभी हम कुछ क्वेश्चंस के टाइप के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। आप ये यहाँ पे क्लिक करोगे मल्टीपल चॉइस के जगह पे ड्रॉप डाउन में। इस वीडियो में हम देखेंगे कि शॉर्ट आंसर और पैराग्राफ को कैसे यूज़ कर सकते हैं हम। तो शॉर्ट आंसर कब यूज़ होती है? जब कोई छोटा सा डिटेल आप मांग रहे हो, जैसे कि व्हाट इज़ योर नेम, ये बहुत ही छोटा सा डिटेल है। मैं एक और क्वेश्चन ऐड करता हूँ। ऐड करने के लिए मुझे ये प्लस बटन पे क्लिक करना है, फिर what is your email ID, ठीक है, ये बेसिक क्वेश्चन के टाइप पे ये शॉर्ट आंसर आपको करना चाहिए सिलेक्ट। तो पहला आ गया what is your name, what is your email ID. Preview button use करके आप देख सकते हो ये फॉर्म कैसा दिख रहा है आपको। तो देखिए ऐसे दिख रहा है ये फॉर्म। कुछ और सेटिंग्स मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि व्हाट इज़ योर नेम. अगर आप चाहते हो कि ये जो ये फॉर्म फिल कर रहा है उसको ये फिल करना ही है, तो आप ये रिक्वायर्ड बटन पे क्लिक करना है आपको, वो कंपलसरी बन जाएगा फिर ये। अगर मैं प्रीव्यू दिखाऊँ आपको, अभी देखिए ये आप देख रहे हो रेड आ गई। तो मैं अगर ये सबमिट करने का कोशिश करूँ तो ये सबमिट करने नहीं देगा। तो सबसे पहला ये है, जैसे हमने फॉर्म के हेडिंग में बताया था फॉर्म क्या है, किस बारे में है, आप ये सिमिलर चीज़ क्वेश्चन के बारे में ही बता सकते हो। तो यहाँ पे जाइए, जो थ्री डॉट्स है यहाँ पे, यहाँ पे अगर description, so please write your name in details, for example ऐसे आप लिख के दे रहे हो, किसी को क्वेश्चन समझ में ना आए तो यहाँ पे एक डिटेल आप दे सकते हो। Similarly what is your email ID में मैं क्लिक कर रहा हूँ description, please mention your correct email ID, ये भी आप लिख सकते हो। We will not be using this email ID for commercial purpose, एक डिस्क्लेमर टाइप आप लिख सकते हो। इसका प्रीव्यू देखते हैं। देखिए what is the name, name के नीचे आ गया कि ये क्वेश्चन का मतलब क्या है, ईमेल आईडी के नीचे भी क्वेश्चन का मतलब आ गया है। तो इस तरह लिखोगे तो लोगों को क्लैरिटी होगी, डाउट नहीं हो सकती है। हमने दो क्वेश्चन बनाया। अब मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ what is your email ID. अब मुझे एक और क्वेश्चन बनाना है, what is your mobile number. तो मैं वही दोबारा प्लस पे क्लिक करूँगा, ये सब लिखूंगा, ये सब नीचे लिखूंगा, ड्रॉप डाउन से शॉर्ट आंसर करूँगा। काफ़ी लेंदी प्रोसेस है। शॉर्ट कर सकते हो, बस आप इस बटन पे क्लिक कीजिए डुप्लीकेट। तो इस क्वेश्चन का बेसिकली एक डुप्लीकेट बन के आ गया। तो यहाँ पे मैं क्या है दो चार चीज़ें चेंज कर सकता हूँ। देखिए बस ऐसे हम दो चार चीज़ें चेंज कर सकते हैं। ये ऑलरेडी आ चुका है। यहाँ पे मैं लिखूंगा please mention your correct mobile number, तो मुझे मुझे शॉर्टकट से हो गया ये। We will not be using this, मैं वही लिख रहा हूँ, this number for commercial purpose. ठीक है, प्रीव्यू देखते हैं, देखिए आ गया सब कुछ। सिमिलरली ये हो गया शॉर्ट आंसर। अब एक और क्वेश्चन ऐड करते हैं। ये क्वेश्चन का टाइप होगा पैराग्राफ, मतलब लार्ज आंसर। ये जनरली होता है कि व्हाट इज़ योर एड्रेस, क्योंकि ये लंबा आंसर है तो डिटेल में लिखना चाहिए। यहाँ पे भी आप रिस्पॉन्स Validation, सॉरी डिस्क्रिप्शन लगा सकते हो कि please mention in detail your address along, maybe आप उसको डिलीवरी करवाना चाहते हो along with the pin code. तो ये फीचर्स को यूज़ कीजिए ताकि लोगों को कोई डाउट ना हो ये क्यों सवाल आप कर रहे हो, इसका मतलब क्या है। सो, देखिए कर दिया ना। मैं भी आपको कुछ चीज़ें Validation करवाता हूँ, जैसे कि ईमेल आईडी है, पर मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए मैं कुछ भी लिख रहा हूँ और इसने एक्सेप्ट भी कर लिया है। मोबाइल नंबर इसने ये भी एक्सेप्ट कर लिया है, हालांकि एक्सेप्ट नहीं होना चाहिए था। इसका मतलब क्या है, ईमेल आईडी के क्वेश्चन पे ईमेल आईडी आंसर ही होना चाहिए और मोबाइल नंबर के केस पे एक फ़ोन नंबर की तरह आंसर होना चाहिए। पर ये अभी हुआ नहीं क्योंकि हमने एक चीज़ नहीं किया, इसको बोलते हैं हम response validation. So what is your name पे तो लगा नहीं सकते कोई Validation, किसी का नाम कुछ भी हो सकता है। मैं व्हाट इज़ योर ईमेल पे क्लिक कर रहा हूँ, मैं वही दोबारा थ्री डॉट्स पे जा रहा हूँ और यहाँ पे ऑप्शन है रिस्पॉन्स Validation, मतलब जो ये यूज़र रेस्पॉन्ड कर रहे हैं इस क्वेश्चन को, आप इसको वैलिडेट कर रहे हो। कैसे? मैंने ये बटन क्लिक किया, थ्री डॉट्स रिस्पॉन्स Validation, तो ये चीज़ें आ गई, ये नंबर ग्रेटर देन वगैरह। तो मुझे यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे जाना है और मुझे टेक्स्ट पे जाना है और यहाँ पे जाना है ईमेल पे। तो देख रहे हो रिस्पॉन्स डाल दिया कि ईमेल ही होना चाहिए और एक कस्टम एरर भी डाल सकते हो, this ID is not correct. तो यहाँ पे वो पता नहीं चलता है, हमें हमेशा प्रीव्यू पे जाके देखना होता है। What is your email ID, पहले मैं क्या लिख रहा था, मैं कुछ भी लिख रहा था, देखिए अब मैं जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाता हूँ, ये एरर स्टेटमेंट मैं दोबारा लिख लेता हूँ, this ID is not correct, ठीक है। सो देखिए अभी मैं जब ये आंसर यहाँ पे डाल रहा हूँ कुछ भी, सो देखिए लिखा हुआ आ गया this ID is not correct, मतलब वो मुझे आगे जाने देगा ही नहीं, मुझे सबमिट करने नहीं देगा फॉर्म, क्योंकि ये ईमेल आईडी है नहीं। इसके लिए हम क्या करेंगे, सो देखिए ये फॉर्मेट होना चाहिए। देखिए ज़रूरी नहीं कि ईमेल आईडी करेक्ट हो, ये फॉर्मेट होना चाहिए। इसका मतलब है जैसे कि एट द रेट के बाद मैंने स्पेस दे दिया तो इसने एक्सेप्ट नहीं किया, या फिर डॉट कॉम के बाद में स्पेस दे दिया तो इसने एक्सेप्ट नहीं किया है। तो एटलीस्ट ये at the rate dot com dot in वगैरह होना चाहिए प्रॉपर ऑर्डर पे। सिमिलरली मोबाइल नंबर, अभी मैं ये कुछ भी डालूँ देखिए एक्सेप्ट कर रहा है, जो कि गलत है।
मैं चाहता हूँ मोबाइल नंबर ही हो तो रिस्पॉन्स Validation, यहाँ पे आप कुछ भी लॉजिक लगा सकते हो जो आपको सही लगे। मैं सिंपली कर रहा हूँ greater than six nine time zero डाल दूंगा, four five six seven eight nine ten, और ये मैं लिखूंगा enter the correct mobile number. तो देखिए क्या मतलब है इसका। अगर मैं मोबाइल नंबर की जगह पे टेक्स्ट लिखूं, देखिए एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। अच्छा, अगर मैं नंबर ही लिखूं वन टू थ्री फोर, तब भी एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, क्योंकि मैंने Validation दिया है कि क्योंकि इंडिया में सिक्स सिक्स से स्टार्ट होता है मोबाइल नंबर, तो कुछ भी मोबाइल नंबर डालते हैं अभी तो ten digit one two three four seven eight nine ten, देखिए ये उसने एक्सेप्ट कर लिया है। ठीक है, तो इस तरह आप वैलिडेट कर सकते हो अपने आंसर्स को कि लोग ना गलत जवाब ना दे, जो एक्चुअल होना चाहिए वही जवाब आपको दे। तो ये हम शॉर्ट आंसर और पैराग्राफ में तो हम नहीं कर सकते, शॉर्ट आंसर में ही कर सकते हैं। आप ये रिस्पॉन्स Validation का ऑप्शन यूज़ कीजिए ताकि आपके पास जो आंसर आए वो करेक्ट फॉर्मेट पे आए। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.